नमस्कार, Legally Speaking के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं नेहा मिश्रा। आज हम बताएंगे तमिलनाडु के खेल मंत्री UdhayanidhiStalin ने एक पत्र जारी कर sanatandharma पर अपने बयानों को स्पष्ट किया है और कहा है भाजपा के नेताओं को उनके भाषण को तोड़ मरोड़कर पेश किया है। स्टालिन ने कहा है पिछले 9 वर्षों से भाजपा के सभी वादे खोखले वादे हैं और वास्तव में हमारे कल्याण के लिए किया गया है। उन्होंने इस बात पर भी जोर दिया कि भाजपा नेताओं ने TNPWUA सम्मेलन में उनके भाषण को तोड़ मरोड़ कर पेश किया और इसे खुद को बचाने के लिए एक हथियार के रूप में इस्तेमाल कर रहे हैं। उन्होंने इस बात पर भी आश्चर्य व्यक्त किया कि AmitShah जैसे केंद्रीय मंत्री और भाजपा शासित राज्यों के मुख्यमंत्री फर्जी खबरों के आधार पर उनके खिलाफ कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। उन्होंने कहा, मैं द्रमिक के संस्थापक पेरारिग्नर अन्ना के राजनीतिक उत्तराधिकारियों में से एक हूँ। हर कोई जानता है कि हम किसी भी धर्म के दुश्मन नहीं हैं। इस बीच राज्य प्रमुख के अन्नामलाई के नेतृत्व में तमिलनाडु भाजपा नेताओं के एक प्रतिमंडल ने तमिलनाडु के राज्यपाल RN Ravi से मुलाकात की और UdhayanidhiStalin के खिलाफ उनके कथित नफरत भरे भाषण के लिए मामले दर्ज करने की मांग करते हुए एक याचिका सौंपी। भाजपा नेता कारू नागराजन ने बताया कि UdhayanidhiStalin की टिप्पणी को हिंदू धर्म को खत्म करने के आह्वान के रूप में माना गया था और उन्होंने राज्यपाल से उन्हें मानव संसाधन और CA मंत्री शेखर बाबू के साथ कैबिनेट से हटाने का अनुरोध किया है, जिन्होंने उसी कार्यक्रम में भाग लिया था। फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। इसी तरह लीगल न्यूज के अपडेट के लिए कृपया हमारे चैनल को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।